चेन की गद़ारी रूस के सामने आई जिसको दोस्त समस्ता था रूस उसीने दिया धोका पाकिस्तान की तरह अब रूस को भी लगाया चीन में चुना भारत को जिस बात का डर था वही हुआ नेपाल के रास्ते चीन के जासूस घुशे भारत में जहां दोस्तो वर्तमान में ये ड्रेगन रूपी चीन पूरी दुनिया की शांती के लिए ग्रहन बन कर बैटा है दोस्तो भारत हो या रूस या अमेरिका फिर ताइवान इन सभी देशों के लिए चीन ने आपत खड़ी करके रखी है दोस्तो चलो दुस्मन से तो दुस्मनी निफानी है लेकिन दोस्त से दुस्मनी कोन करता है लेकिन दोस्तो अपना पडोसी देश चीन तो बहुती श्वाभी मानी अपने फाइदे के चक्कर में वे किसी को भी धोका देने को तयार है दोस्तो हाली में घबर निकल कर सामना आई है जहां पर रूस के साथ चीन जिसने रूस के साथ एक unlimited partnership करी थी जिसके तहट रूस और चीन ने यह कसम खाई थी कि उनकी partnership की कोई शीमा नहीं लेकिन दोस्तो अपनी इसी partnership में अपने ही दोस्त रूस को धोका देती भी चीन अब खुद रूस से ही दगाबाजी करने लगा है जिहां दोस्तो यूक्रेन के साथ युद में उलजा रूस गिलाल कई परिशानियों का सामना कर रहा है परसीमी देशों के लगाए गए आर्थिक पर्तिबंदों की वज़े सी उसकी अर्थ ववस्ता को भारी नुक्षान हुआ है कच्चा माल ने मिलने से उसके उद्योग धंदे पूरी तरह से परभावित हो रहे है लेकिन इस विपत्ती की घड़ी में भी स्वैम को रूस का परमित्र बताने वाला चीन घटिया हरकतों से बाज नहीं आ रहा है रूस पर आई इस आपदा में भी उसने अपने लिए औस सर खोज लिया है दोस्तों चीन रूस को अब घटिया सेमी कंड़क्टर की सप्लाई कर रहा है इसका पता इस बात से चलता है कि पहले जहां चीन से रूस आये सेमी कंड़क्टर में से दो फिसदी ही खराब निकलते थे वहीं अब 40 फिसदी तक सेमी कंड़क्टर काम नहीं कर रहा है रूसी बिजनस समचार पत्र, कोमर्स सेंट ने यह जानकारी दी है चीन की आर्ड में की गई इस सिचालबाजी का रूसी मीडिया खूब बुराई कर रहा है बोस्तो सेमी कंड़क्टर में घराबी के बड़े हुए मामले से अब चीन की नियत पर शवाल उतने सुर हो गए है रूसी इलेक्टोनिक से निर्माता अब यह मानने लगे हैं कि चीन रिजेक्टेड माल की सप्लाई रूस को कर रहा है पस्तिमी देशों द्वारा लगाए गई परतिबंदों के काण अब रूस को चीन का ही सहा रहा है इसी का फाइदा चीन उठा रहा है चीन के सप्लाईर्स जानते हैं कि समय रूस ज़्यादा मोलभाव करने की स्तती में नहीं है और नहीं वेक्वालिटी को लेकर ज्यादा ना नुकर कर सकता है दोस्तों कई देशों द्वारा रूस पर आर्थिक परतिबंदों के काण कई कंपनिया रूस छोड़ कर चली गई है इससे रूस के इलक्टोनिक से उद्योग को भारी जटका लगा है आवश्यक चीजों की भारी किलत हो गई है चीन द्वारा रूस को सप्लाई की जा रही घटिया चीप से चीन के अपनी एर्थ ववस्ता का आधुनी करन करने और केवल वर्ड क्लास से प्रोडक्ट्स का उत्पादन करने के वादों पर भी सवालया निसान लग रहा है दोस्तों कोरोना काल में भी चीन ने कई देसों को घटिया सामान सप्लाई किया था अपने परम मित्र पाकिस्तान को तो उसने पुराने अंडर्वियर से बने मास्क भेज दिये थी इसके अलावा भारत सहीत कई देसों को घटिया इसतर पर प्रसनल प्रोटेक्टिव एक्पिमेंट किट सप्लाई की थी वहीं दोस्तों दूसरी बड़ी खबर जो आ रही है वह चीन से जुड़ी है दोस्तों जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि नेपाल में चीन के नागरिकों की बड़ती संक्या और भारत सीमा के नस्दीग काम कर रहे चीन के एंजियों और चीन के टूरिष्टों की भारत की आंतरिक सुरक्षा के लिए बड़ा खब्रा बन सकते हैं दोस्तों अब वैशाच होता दिख रहा है अब हाली में दिल्ली के स्पेसल सेल ने दिल्ली से नेपाल की नागरिक बता रही एक चीन की नागरिक को पकड़ा है दोस्तों दिल्ली पुलीस की स्पेसल सेल ने मजनू का टिला इलाके से एक पचास वर्षिय महिला चीनी जाशूस को गिरबदार किया है महिला ने खुद को नेपाली नागरीक बता कर पुलीस की आँखों में धूल जोंकने की कोशिश की लेकिन जब उससे नेपाली में बात करने की कोशिश की गई तो वे नेपाली भासा नहीं बोल पाई पुलीस ने उसकी खिलाब विबिन धाराओं में केस दर्ज कर अरेश्ट कर लिया है उससे इस्पेसल सेल समेत विबिन खुप्य आजेंशिया अलग-अलग पोस्ताच कर रही है दोस्तों पुलीस की मुताबिक पकड़ी गई चीनी जासूस का नाम काई रो है वे नेपाली नागरी के डोल माल लामा बनकर मज़नू का टीला इलाके में रह रही थी उसने अपना पता भी कार्ट मांडू लिखवाया था अरेश्टिंग के बाद जब स्पेसल सेल ने एप आर आरो से उसकी जांच करवाई तो उसके अश्दी नाम का खुलासा हुआ असल में वेवर्स 2019 में चाइनीज पार्सपोर्ट पर भारत आई थी जिसके चलते उसकी डिटेल एजेंसी के पास दर्ज हो गई थी दिल्ली पुलीस ने चीनी जासूस की खिलाब खोरेन एक के तहट कई धारा लगा कर मुकदमा दर्ज कर उसे अरेश्ट कर लिया है दोस्तों पुलीस सुत्रों की मुताबिक चीनी महिला जासूस पिछले करीब तीन सालों शे दिल्ली में रह रही थी वे नेपाली बोध भिक्षू बनकर वर्स 2019 में रह रही थी उसमें वर्स 2019 में चीनी पासपोर्ट पर भारत की यात्रा की थी लेकिन उसके बाद वे वापस लोट गई थी बाद में वे नेपाल पहुंची और वहां पर डॉल्मा लामा के नाम से नेपाल के कागज बनवाए इसके बाद वे सडक मार्क से दोबारा भारत आ गई दोस्तों शुत्रों की मुताबिक आरोपी चीनी जाशूस चीन के हैनान प्रांत की रहने वाली है उसने सुरू में ही खुद को नेपाली नाद्रीक बता कर गुमरा करने की कोशिस लेकिन जब पुलीस अधिकारियों ने उससे नेपाली भासा में बोलने के लिए कहा तो वे बात नहीं कर बाई इसके बाद उससे सक्ति से पूस्ताज की गई तो उसने खुद को तिपती बोध बताते वे विक्टिम कार्ट खेलने की कोशिश की उसने बताया कि चीनी कम्यूनिस्ट नेता उसे मारना चाते हैं इसलिए वे जान बचाने के लिए उनसे भाग कर भारत आ गई इसपेसल सेल के अधिकारियों को सक्त है कि महिला जासूस भारत की एहम जानकारियां चीन को पहुंचाने में लगी थी मामले की गमभीरता को देखते वे अब रो, आईबी और मिलिटरी इंटेलिजेंस भी उससे पोस्ताज की तयारी कर रही है आरूपी से यह जानने की कोशिज की जा रही है कि उसका भारत में छुपकर रहने का असल मक्षद दिख्या था और वे अब तक कितनी खुपिया जानकारियां चीन पहुझा चुकी है देली पुलीस उसके नेटवर्क के बाकी लोगों को भी ट्रेस करने में लगी है दोस्तो यह चीनी जासूस का सारा खेल मात्र एक के सुरुवात है दोस्तो पिछले हपते जो मैंने वीडियो में आपको बताया था कि चीन के नागरीक का पिछले दो सालों से नेपाल में टूरिस्ट अट्रेक्शन का भी बढ़ गया है पिछले दो सालों में देखा गया है कि नेपाल में बहुत से चीन के नागरीका रहे है और दोस्तो इतना ही नहीं नेपाल में धीली सरकार की वज़े से चीन के बहुत से एंजियो नेपाल और भारत सीमा में कारिय कर रहे है लेकिन ये कारिया नहीं करते बलकि अपने Communist Party के ओडर पर भारत में अपने जासुसी कारिया को अंजाम दे रहे है दोस्तों जैसा कि हम सब जानते हैं कि भारत और नेपाल की रिष्टे काफी अच्छे हैं और भारत और नेपाल के बीच में शांस्कृतिक शम्मन्द इतने मिलते जुलते हैं कि उसको अलग अलग देख पाना काफी मुश्किल है खासकर उत्रपरदेश और बिहार के जो इलाके हैं वहां के लोगों का आना जाना रोजाना नेपाल में लगा रहता है और यही नेपाल के नागरीकों का है यहां नेपाल के नागरीक भारत में काम करने आते हैं और फिर साम को अपने घर लोग जाते हैं अब दोस्तो चीन इसी का फाइदा उठाना चाता है जैसे कि हम जानते हैं कि नेपाल से अमारे शंबंद काफी अच्चे हैं और यही कारण है कि हम नेपाल भारत की शीमा सुरुक्षा पर इतनी ज्यादा चोक्षी नहीं परते बस यही थोड़ी शी धील चीन के जासुसों के लिए काफी है दोस्तो इस समश्या का एक ही हल है कि इसके लिए भारत को तो काम करना ही होगा लेकिन भारत से ज्यादा नेपाल को शक्ती दिखानी होगी दोस्तो बरतमान में नेपाल की सरकार चीन को काफी हलके में ले रही है और यह तब है जब नेपाल के खुद के जो श सबसे बड़ा देश होने का भारत को कई बार नुक्सान उठाना पड़ता है कभी सिरलंका को समझाना कभी नेपाल को समझाना अपने परोशी देशों को चीन के जंगूल से बचाना क्योंकि यह देश इतने परिपक्वे नहीं है जो चीन को हैंडल कर सके ऐसे मैं भारत को इन